बिहार में शिक्षक भर्ती के लिए बीपीएससी के माध्यम से जो नोटिफिकेशन जारी करना था, वो भी अभी तक जारी नहीं किया गया है और शिक्षा विभाग बीपीएससी के चेयरमैन और बड़े अधिकारियों के बीच जो आज बैठक होने वाली है, उनतीस मई आज है और आज के दिन जो है बैठक में बहुत से ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि बहुत बड़े जो है निर्णय लिया जाएगा बैठक में और कुछ ऐसा निर्णय लिया जाएगा जिससे अभ्यर्थी खुश हो जाएँगे और नियोजित शिक्षकों के लिए भी कुछ बढ़िया जो है निर्णय लिया जाएगा। लेकिन उधर बैठक चल रहा था और इधर दो लेटर वायरल होता है और उस लेटर को लेकर के बहुत सारे यूट्यूबर जो है ऐसा लिख रहे हैं कि बहुत बड़ा हो गया बदलाव। ऐसा कुछ नहीं है, जो पहले जारी कर देना चाहिए था वो भी अब जारी किया गया है। तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो लेटर जारी किया गया है वो किस लिए, उसमें क्या बदलाव किया गया है, है ना। तो देखिए, क्लास नाइन टेंथ और इससे ऊपर वाले के लिए सब्सिडरी का जो सब्सिडरी विषय में जो कन्फ्यूज़न था कि क्या सब्सिडरी होना चाहिए, क्या कौन सा सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन होना चाहिए शिक्षक बनने के लिए, तो इसके लिए एक लेटर जारी किया गया। उसके बाद उसी लेटर में मेंशन है कि जो है, जो टेक्निकल डिग्री वाले हैं, जैसे कंप्यूटर साइंस बनना चाहते हैं, कंप्यूटर साइंस के शिक्षक बनना चाहते हैं, तो उनके लिए जो है बीएड ज़रूरी नहीं है, उनके लिए बीएड ज़रूरी नहीं है, ये भी उसमें मेंशन किया गया है। और एक और लेटर वायरल हुआ जिसमें जो है पाँच प्रतिशत आरक्षण की बात कही जा रही है योग्यता में, किसके लिए, तो ओबीसी और एससी एसटी वालों के लिए, दिव्यांग और महिलाओं के लिए पाँच प्रतिशत आरक्षण। यही दो दो लेटर जो है जारी किया गया और इसी को लेकर के जो है बढ़ा चढ़ा करके बहुत सारे यूट्यूबर वीडियो बना रहे हैं। ये कोई खास न्यूज़ नहीं है, अभी जो कैबिनेट बैठक हुई है उसका निर्णय कुछ नहीं आया है। तो देखते हैं कि शाम तक क्या कुछ न्यूज़ आता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। जो लेटर अभी निकला हुआ है उसी लेटर के बारे में इस वीडियो में बताना था। तो ऐसा कुछ बदला अभी तक बदलाव जो है नहीं किया गया है दोस्तों। तो शिक्षक भर्ती से संबंधित अभी तक कुछ बड़ा बदलाव नहीं किया गया है। यही दो लेटर वायरल किया जा रहा है अभी और इसी को बढ़ा चढ़ाकर लिखा जा रहा है यूट्यूब पर। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में। जैसे ही कोई अपडेट आता है मैं इस वीडियो चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा।